Jai Hind दोस्तों, मैं निर्भय आपका एक बार फिर से Tech Fully चैनल में स्वागत करता हूं। दोस्तों, अपने पिछली वीडियो में मैंने आपको top 10 ऐसे MCQs बताए थे जो कि आपके if-else condition से रिलेटिव थे और सारे के सारे जो भी आपके MCQs या फिर आपके Interview Questions थे वो आपके सी लैंग्वेज से रिगार्डिंग थे। तो आज की इस वीडियो में भी हम if-else condition के 10 ऐसे क्वेश्चन पढ़ेंगे जो कि आपके इंटरव्यूज के लिए या फिर कोई भी क्वेश्चन एग्जाम हो या कुछ भी हो उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। तो आज की वीडियो का टाइटल है हमारा पार्ट 3 if-else condition. तो दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं समय समय पर आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूं। तो दोस्तों, अपने गई बर्बादी के अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास ये है एमसीक्यू नंबर 1। इसमें लिखा हुआ है हैश इंक्लूड stdio.h, ठीक है, वॉइड मेन हमारे पास मेन मेथड है, उसकी बॉडी ये रही। इसके अंदर लिखा हुआ है इफ प्रिंट एफ और इस प्रिंट एफ के जो भी डबल कोट्स है इनके बीच में एक भी कैरेक्टर नहीं है। याद रखिएगा, अगर इसमें एक भी कैरेक्टर होता है तो वो उसको पहले प्रिंट कर देता है। और सपोज कीजिए, जो कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि इफ के अंदर अगर प्रिंट एफ लिखा हुआ है, ठीक है, राइटिंग पर ध्यान मत दीजिएगा, तो पहले तो प्रिंट एफ में जो भी लिखा हुआ है वो डिस्प्ले हो जाएगा और उसके बाद जितने भी कैरेक्टर आपके डबल कोट्स के बीच में होंगे वो उतने कैरेक्टर रिटर्न कर देगा इफ कंडीशन को, ठीक है। तो इसी बात को हम ध्यान में रखते हुए आगे क्वेश्चन को पढ़ते हैं। तो if not operator print F, तो प्रिंट एफ में कुछ भी नहीं है, यानी कि वो कुछ भी प्रिंट नहीं करेगा, क्योंकि अब वो कुछ भी प्रिंट नहीं कर रहा है तो उसके अंदर कुछ कैरेक्टर है नहीं, और कैरेक्टर नहीं है तो मतलब वो जीरो रिटर्न करेगा। अगर वो जीरो रिटर्न करेगा तो उसके आगे लिखा हुआ है नॉट ऑपरेटर। नॉट ऑपरेटर काम होता है कि जो भी होता है उसका अपोजिट उसे रिटर्न करना है। तो जीरो है तो वन रिटर्न करेगा, वन है तो जीरो रिटर्न करेगा। क्योंकि ये जीरो है और जीरो के आगे नॉट ऑपरेटर लगा हुआ तो यानी कि ये इफ कंडीशन के अंदर वन रिटर्न करेगा। और अदर देन जीरो होता है इफ कंडीशन के अंदर तो इसका मतलब कंडीशन आपकी ट्रू है, और कंडीशन जब भी ट्रू होगी तो आपका इफ की जो भी बॉडी होगी वो एग्जीक्यूट होगी, ठीक है। तो इफ की बॉडी आपकी प्रिंट एफ ओके, तो ये ओके जो है वो आपका प्रिंट हो जाना चाहिए। So answer number 1 is the right answer of this question. एक बार हम इसे क्रॉस चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर ओके जो है वो आपका आउटपुट में आ गया, यानी कि हम एकदम ठीक थे, ऑप्शन नंबर 1 ही इसका राइट आंसर है। तो अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 2 में हमारे लिखा हुआ है इंक्लूड stdio.h, जो कि एकदम ठीक लिखा हुआ है। उसके बाद हमारे पास मेन मेथड है, मेन मेथड की बॉडी हमारी ये रही। इसके अंदर हमने इंटीजर टाइप का एक्स नाम से एक वेरिएबल डिक्लेयर किया हुआ है, जिसके अंदर हमने 22 एज ए इसकी इनिशियलाइज वैल्यू इनिशियलाइज की हुई है। तो एक्स की जो वैल्यू है फिलहाल वो है 22। देन इफ कंडीशन है, यहाँ लिखा हुआ है एक्स के अंदर 10 इनिशियलाइज हो रहा है। सो क्या इफ कंडीशन के अंदर कुछ भी हम इनिशियलाइज नहीं कर सकते? जी हाँ, हम कर सकते हैं। एक्स के अंदर हम 10 या कोई भी वैल्यू को इनिशियलाइज दोबारा से कर सकते हैं। तो यानी कि इफ एक्स इनिशियलाइजेशन ऑपरेटर, इसके अंदर हमने 10 इनिशियलाइज किया तो x की जो फिलहाल वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी आपकी 10। अब क्योंकि x की वैल्यू 10 हो चुकी है तो इफ के अंदर जाएगा x, तो इफ की कंडीशन के अंदर गया 10, और क्योंकि इफ के कंडीशन के अंदर अदर देन 0 कुछ भी होता है तो वो ट्रू होता है, तो ये हो गया ट्रू। अगर ये ट्रू हो गया तो इफ की जो बॉडी है वो एग्जीक्यूट होगी, जिसके अंदर लिखा हुआ है ट्रू प्रिंट एफ में, तो ये एग्जीक्यूट होगा और आंसर आएगा आपका ऑप्शन नंबर 1 ट्रू। एक बार हम इसे क्रॉस चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ देखेंगे आंसर आया हमारे पास ट्रू।
तो क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ हम बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में हमारे पास लिखा हुआ है इंक्लूड एसटीआर डॉट एच, जो कि एकदम ठीक है हर बार की तरह। Void main method, main method की बॉडी है ये। इसके बाद कैरेक्टर टाइप का एक बैल नाम से वेरिएबल डिक्लेयर है जिसके अंदर वन हमने इनिशियलाइज किया हुआ है। तो आप में से कुछ लोग बोलेंगे कैरेक्टर तो भाई कैरेक्टर को डिक्लेयर करने के लिए जिससे हम सिंगल कोट्स के बीच में लिखते हैं, जैसे कि ए या फिर हम लिखते हैं बी, कुछ इस प्रकार से यूज होता है। तो आपने ये वन क्यों लिख दिया? देखिए कैरेक्टर जो है ना एस्काई वैल्यू को रिटर्न करता है, जैसे कि बी की कोई भी एस्काई वैल्यू होगी वो रिटर्न कर देगा, ए की जो भी एस्काई वैल्यू होगी वो रिटर्न कर देगा, और एस्काई वैल्यू जो होती है वो एंड में आकर इंटीजर में ही कन्वर्ट हो जाती है। तो यहाँ पर अगर हम कैरेक्टर में इंटीजर ऑलरेडी डिक्लेयर कर देते हैं तो एंड में घूम के एस्काई वैल्यू में कन्वर्ट हो सकती है और साथ में वो इंटीजर वैल्यू भी रह सकती है। सो, अगर हम इसे परसेंटेज डी से डिनोट करते हैं तो वो इंटीजर माना जाएगा, और अगर हम इसे परसेंटेज सी से डिनोट करते हैं तो वो एक तरीके से कैरेक्टर का काम करेगा। ठीक है, इतना क्लियर हुआ। इसके बाद हम इसे देखते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ इफ वेरिएबल और उसके बाद ये डिक्रीमेंट ऑपरेटर है, तो इसे बोल देंगे हम पोस्ट डिक्रीमेंट ऑपरेटर। इसके बाद हमें इक्वलिटी ऑपरेटर हमारे पास है कि वो जीरो के बराबर है या नहीं है। तो वेरिएबल जो बैल है उसकी वैल्यू है वन, वन माइनस माइनस, यानी कि वो वन माइनस होगा, पर पहले तो वो वन है तो वो बराबर है जीरो के या नहीं है, ये आपका पूछ रहा है। तो क्योंकि ये माइनस माइनस जो है वो आपका बाद में काम करेगा, वन आपका पहले काम करेगा, तो अभी फिलहाल जो वैल्यू होगी एक तरीके से वन होगी, और वन जो है वो कभी भी जीरो के बराबर नहीं होता है, तो कंडीशन होगी आपकी फॉल्स, और कंडीशन फॉल्स होगी तो एल्स वाला पार्ट जो है वो एग्जीक्यूट होगा, आंसर आएगा आपका बस फॉल्स। तो आंसर आया हमारे पास यहाँ पर भी फॉल्स, यानी कि हम एकदम ठीक थे। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर देखने में काफी बड़ा है पर इजी है, कुछ नहीं है इसमें। Hash include S T D R dot S लिखा हुआ है, मेन मेथड इसकी बॉडी है, इसकी बॉडी के अंदर एक फ्लोट टाइप का ए नाम से वेरिएबल डिक्लेयर है जिसके अंदर हमारी वैल्यू है 10.5, यानी कि जो ए की वैल्यू है वो है 10.5। इसके बाद प्रिंट एफ लिखा हुआ है फर्स्ट कंडीशन, यानी, यानी कि ये तो प्रिंट होना ही होना है। तो सबसे पहले होगा फर्स्ट कंडीशन प्रिंट, ठीक है। इसके बाद है इफ साइज ऑफ ऑपरेटर, इसके अंदर ए है, क्या बराबर है साइज ऑफ 10.5 वैल्यू के या फिर कांस्टेंट के। तो देखिए साइज ऑफ ए यानी कि ए है आपका फ्लोट और ए का जो आपका साइज होगा वो होगा 4, ठीक है। तो वो चेक करा रहे हैं क्या वो बराबर है साइज ऑफ 10.5 के, तो आप बोलेंगे 10.5 भी फ्लोट है तो इसका भी साइज जो वो 4 आएगा, तो आंसर हो जाएगा आपका 4 इज इक्वल टू 4, तो आंसर आएगा आपका ट्रू। आप ये सोच रहे होंगे तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि 10.5 जो है अगर आप कॉन्स्टेंटली लिखते हैं इस प्रकार से, इस तरीके से नहीं लिखते हैं, आप कुछ इस प्रकार से 10.5 लिख देते हैं एक कांस्टेंट के रूप में फ्लोटिंग पॉइंट या रियल नंबर, तो ये कंसीडर किया जाएगा एज अ डबल नंबर जिसका साइज होता है आपका 8, और कभी-कभी ये कंपाइलर डिपेंडेंट भी हो जाता है। तो इसलिए 4 जो है वो कभी भी बराबर नहीं होता है 8 के, तो ये कंडीशन होगी फॉल्स, और अगर कंडीशन फॉल्स होगी तो इसकी बॉडी एग्जीक्यूट नहीं होगी, बल्कि ये एल्स वाला पार्ट एग्जीक्यूट होगा जो कि करेगा आपका नॉट मैच्ड। तो फर्स्ट और देन नॉट मैच प्रिंट होगा। तो आगे लिखा हुआ है प्रिंट एफ सेकंड कंडीशन, तो ये तो प्रिंट होगा ही होगा भाई। इसके बाद इफ साइज ऑफ ए जो कि आपका 4 हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर ए जो है वो आपका फ्लोट है 4 Is equal to size of ten point five पर यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर एफ लिखा हुआ है, यानी कि ये कन्वर्ट हो चुका है फ्लोट में, तो ये फोर ही रहेगा। तो फोर फोर के बराबर होता है तो कंडीशन हो जाएगी मैच, तो आंसर आएगा आपका ये वाला मैच। तो पहले होगा सेकंड कंडीशन प्रिंट, उसके बाद होगा मैच प्रिंट। Then नीचे पढ़ते हैं थर्ड कंडीशन, ये तो प्रिंट होना ही होना है भाई। इसके बाद if size of double A, देखिए ए जो है वो अब टाइप कन्वर्जन हो गया है, ए का डबल बन गया, तो यानी कि इसकी वैल्यू होगी यहाँ पर eight. Then size of ten point five, यहाँ पर एफ नहीं लिखा हुआ है, 10.5 लिखा हुआ है, यानी कि सीधे सीधे एक constant real number floating point number है, तो इसको बाय डिफॉल्ट हम डबल मानते हैं, तो इसकी वैल्यू होगी 8, और 8 और 8 बराबर होते हैं भाई, तो ये करेगा प्रिंट आपका मैच। तो पहले होगा थर्ड कंडीशन, उसके बाद होगा मैच प्रिंट। तो फोर्थ कंडीशन ये तो प्रिंट होना ही होना है। इसके बाद ए जो है वो बराबर है टेन पॉइंट एफ के, तो ए तो भाई हमारा फ्लोट है, ठीक है, और 10.5 अगर होता तो ये डबल होता, पर यहाँ पर एफ लगा हुआ है तो ये भी फ्लोट हो चुका है, तो ये दोनों इक्वल है, तो आंसर आएगा आपका मैच। तो फोर्थ और मैच। तो आप यहाँ देखेंगे first not match, second match, third match, fourth match, तो यानी कि हम एकदम ठीक थे। तो क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ हम बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में लिखा हुआ है include S T D R dot H, line एकदम ठीक है। तो मेन मेथड यहाँ पर लिखा हुआ है, साथ में रिटर्न जीरो इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि मेन मेथड का जो रिटर्न टाइप है वो इंटीजर है, ठीक है, तो एकदम ये ठीक है, इसकी बॉडी ये रही। इसके बाद इंटीजर टाइप का ए नाम से एक वेरिएबल है जिसके अंदर टेन वैल्यू इनिशियलाइज है, यानी कि ए की जो इनिशियल वैल्यू है वो है आपकी टेन। Then condition है कि ए जो है वो बराबर है टेन के, क्योंकि ए की वैल्यू यहाँ पर टेन है और टेन हमेशा बराबर होता है टेन के। कंडीशन हो गई आपकी ट्रू। अब जैसे ही कंडीशन ट्रू होगी तो इफ की जो भी बॉडी होगी वो एग्जीक्यूट होगी, तो ये जो ब्लॉक है आपका ये एग्जीक्यूट होना चाहिए। इसके अंदर आप जाएंगे तो प्रिंट एफ हेलो आएगा, तो यानी कि हेलो प्रिंट हो जाना चाहिए। उसके बाद लिखा हुआ ब्रेक। अब आप यहाँ देखेंगे क्या कभी आपने देखा है कि इफ के अंदर ब्रेक लिखा हुआ है? ऐसा नहीं होता है। हमेशा जो आपका ब्रेक स्टेटमेंट है वो या तो लूप के अंदर यूज होगा या फिर स्विच के अंदर यूज होगा, और यहाँ पर ना तो लूप है और ना स्विच है, यानी कि ये गलत जगह लिखा हुआ है, तो ये हो गया आपका एरर। और एरर क्या हुआ कि misplaced break statement is used. तो option number four is the right answer. एक बार हम इसे क्रॉस चेक करते हैं। तो यहाँ पर एरर आया break statement not within loop और स्विच, यानी कि ये गलत जगह लिखा हुआ है। ऐसे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स है, S T D R dot H main method है, रिटर्न जीरो किया हुआ क्योंकि इंटीजर इसका रिटर्न टाइप है। इसके बाद if, if के अंदर लिखा हुआ है एक कंडीशन लॉजिकल एंड ऑपरेटर, इसके बाद एक और है लॉजिकल एंड ऑपरेटर, पर इसके बीच में है लॉजिकल और ऑपरेटर। तो काफी कॉम्प्लिकेटेड सा दिख रहा होगा, पर आप यहाँ ध्यान देंगे कि माइनस हंड्रेड लिखा हुआ है एंड ऑपरेटर में, यहाँ लिखा हुआ है हंड्रेड। अब एंड ऑपरेटर क्या कहता है? एंड ऑपरेटर कहता है कि हमारी जो फर्स्ट कंडीशन है और जो लास्ट सेकंड कंडीशन है वो दोनों कंडीशन ट्रू होनी चाहिए, तभी वो ट्रू प्रिंट करेगा। और हमारा और ऑपरेटर बोलता है कि जो हमारी पहली कंडीशन है और दूसरी कंडीशन है उनमें से कोई भी अगर एक कंडीशन हमारी ट्रू होगी तो हम ट्रू प्रिंट कर देंगे, ठीक है। तो अब हम बढ़ते हैं। तो यहाँ आप देखेंगे कि माइनस हंड्रेड है, अदर देन जीरो है, यानी कि ये ट्रू माना जाएगा एक तरीके से। तो ये हो गया आपका ट्रू, यानी कि वन। उसके बाद एंड ऑपरेटर लगाया हुआ, ये भी हंड्रेड है और अदर देन जीरो है, तो ये भी कंसीडर होगा वन, यानी कि वन ट्रू।
एंड ऑपरेटर ट्रू, तो इसने प्रिंट कर दिया, तो इसने रिटर्न कर दिया ट्रू यानी कि वन को। तो अभी आपके पास है वन और ऑपरेटर, और यहाँ भी एक लॉजिकल ऑपरेटर है, तो यहाँ पर लिखा हुआ ट्वेंटी जो कि अदर देन जीरो यानी कि वन है, और यहाँ एंड ऑपरेटर माइनस ट्वेंटी जो कि अदर देन जीरो है, माइनस और प्लस से कोई लेना देना नहीं है, तो ये भी प्रिंट करेगा वन, और यहाँ पर एंड ऑपरेटर और दोनों ट्रू है तो ये रिटर्न करेगा वन, तो यहाँ भी आ गया वन। और लॉजिकल और ऑपरेटर बोलता है कि अगर एक भी ट्रू हुआ ना तो हम ट्रू रिटर्न कर देंगे, यहाँ तो दोनों ट्रू है भाई, तो ये भी रिटर्न करेगा वन यानी कि ट्रू। तो इफ कंडीशन के अंदर फाइनल में क्या जाएगा, if one condition true, condition true, तो इसका जो कंडीशन इज ट्रू। तो option number one is the right answer. एक बार हम इसे चेक कर लेते हैं। तो आप यहाँ पर देखेंगे कंडीशन इज ट्रू, हमारा एकदम सही आंसर है। Hash include stdio dot H line ठीक है। इसके बाद hash define pre processor directive हमने यहाँ यूज किया हुआ है, जिसके अंदर अगर हमने लिखा हुआ है ट्रू और उसकी वैल्यू कर रखी है वन, यानी कि इस पूरे प्रोग्राम में जहां भी ट्रू लिखा हुआ दिखेगा उसकी जगह वन कंसीडर होगा। ये सिंपल बात है। इसके बाद मेन मेथड है, मेन मेथड रिटर्न जीरो लिखा हुआ है क्योंकि यहाँ पर इंटीजर इसका रिटर्न टाइप है। इसके बाद लिखा हुआ इफ ट्रू। अब देखो ट्रू यहाँ एरर नहीं होगा, जैसे कि मैंने आपको पिछले वाली वीडियोस में बताया था कि ट्रू है तो एरर है, क्योंकि ट्रू जो है कुछ भी बुलियन टाइप नहीं है सी के अंदर, और अगर उसकी वेरिएबल है एक तरीके से तो चलेगा, नहीं तो नहीं चलेगा। पर यहाँ पर एक तरीके से वेरिएबल है जिसके अंदर इसकी वैल्यू वन है, तो इस ट्रू की जगह कंसीडर होगी वन, यानी कि इफ की बॉडी के अंदर गया वन, कंडीशन हुई ट्रू, कंडीशन ट्रू तो इसकी जो बॉडी है वो एग्जीक्यूट होगी, यानी कि वन प्रिंट होगा। पर इसके साथ में एक और प्रिंट एफ लिखा हुआ है जो कि आपके टू, तो आप बोलेंगे टू भी प्रिंट होना चाहिए, पर टू प्रिंट नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इस इफ की बॉडी जो है ना वो कर्ली ब्रैकेट के साथ नहीं लिखी गई है, और अगर कर्ली ब्रैकेट के साथ नहीं लिखी गई है तो इसका मतलब इफ की जो बॉडी है वो सिर्फ इसकी सिंगल स्टेटमेंट हो सकती है, यानी कि ये, ये नहीं हो सकती है। और अगर ये स्टेटमेंट नहीं है तो एल्स आप यहाँ नहीं लिख सकते, एल्स को आप यहाँ लिखना चाहिए था, तो एल्स गलत जगह लिखा हुआ है, तो एक तरीके से ये एक एरर है। तो हम इसको एक बार चेक कर लेते हैं। तो आप यहाँ देखेंगे else without a previous if, ये आपकी गलत जगह लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर एट में आप देखेंगे hash include stdio dot H, main method return type int है, इसलिए रिटर्न जीरो यहाँ लिखा हुआ है। इसकी बॉडी में इंटीजर टाइप का पीएन नाम से एक वेरिएबल है जिसके अंदर इसकी वैल्यू जो है वो है हंड्रेड, यानी कि पीएन की जो वैल्यू है वो है हंड्रेड। देन एक कंडीशन है जिसके अंदर लिखा हुआ पी एन हंड्रेड, यानी कि जो कि बड़ा है ट्वेंटी से, यानी कि हंड्रेड जो है वो बड़ा है ट्वेंटी से, तो ये एकदम सही बात है, तो इसलिए इफ के अंदर जाएगा वन यानी कि ट्रू। और अगर ये, अ, कंडीशन आपकी ट्रू होगी तो इसकी बॉडी एग्जीक्यूट होगी। इसकी बॉडी क्या है, ये है। तो इस बार, इस बार फिर से इफ कंडीशन चेक होगी, यहाँ हो रहा है पी एन क्या लेस देन है ट्वेंटी के, तो पी एन लेस देन होना चाहिए क्योंकि पी एन की वैल्यू जो है वो भी लेस देन है ट्वेंटी के।
तो कंडीशन होगी आपकी फॉल्स, क्योंकि 100 जो है वो लेस नहीं होता है, ग्रेटर होता है, तो कंडीशन होगी फॉल्स, तो इफ के अंदर गया जीरो। अब क्योंकि यहाँ जीरो हो गया कंडीशन, तो इसका जो बॉडी है इफ की वो एग्जीक्यूट नहीं होगी, बल्कि इसका जो एल्स पार्ट है वो एग्जीक्यूट होगा, यानी कि हाई एग्जीक्यूट होगा। और इस वाले ऊपर वाले इफ का तो कोई कंडीशन है ही नहीं। तो आंसर नंबर टू हमारा इसका राइट आंसर होना चाहिए। एक बार हम इसे चेक कर लेते हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पर प्रॉपर एक पूरा प्रोग्राम नहीं लिखा हुआ है, पर यहाँ पर हमें कंसिडर करना है कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट गलत है। ये चार स्टेटमेंट हमारे सामने है, जिसमें से अगर सपोज कीजिए ए की वैल्यू, ए की जो वैल्यू है वो टेन है, याद रखिएगा ए की वैल्यू हमने यहाँ पर टेन मानी है, तो कंडीशन कौन सी गलत होनी चाहिए। तो इफ ए की बराबर है वैल्यू टेन के, तो ये कंडीशन सही है, क्योंकि ए की वैल्यू को हम टेन, टेन से टेन को मैच कर सकते हो, तो ये वाली जो कंडीशन है वो सही है। उसके बाद इफ टेन बराबर है ए के, तो आप बोलेंगे भाई ए तो यहाँ लिखना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है, ए को आप कहीं भी लिख सकते हैं अगर आप इक्वल टू ऑपरेटर यूज कर रहे हैं तो। अगर आप असाइनमेंट ऑपरेटर कर रहे हैं तो वो गलती हो जाएगा। यहाँ पर डबल इक्वल साइन है, इसलिए आप इधर या उधर कहीं भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर टेन है और यहाँ ए की वैल्यू भी टेन हो जाएगी, तो ये वापस ऊपर जैसा हो जाएगा, तो ये भी ठीक है। इसके बाद लास्ट जो, इसके बाद सेकंड लास्ट थर्ड स्टेटमेंट है कि ए के अंदर टेन वैल्यू इनिशियलाइज हो रही है, तो हाँ हम इफ के अंदर इनिशियलाइज कर सकते हैं, तो ये भी वैल्यू ठीक है। उसके बाद इफ टेन के अंदर ए इनिशियलाइज हो रहा है, कभी देखा है, कभी देखा है आपने ऐसा? कभी नहीं देखा हुआ, क्योंकि एल वैल्यू, ये एल वैल्यू होती है और ये आपकी आर वैल्यू होती है, क्योंकि यहाँ पर असाइनमेंट ऑपरेटर का आप यूज कर रहे हैं, तो एल वैल्यू कभी भी आपका कांस्टेंट नहीं हो सकता है। एल वैल्यू को आप हमेशा वेरिएबल लिखते हैं, तो यहाँ पर एल वैल्यू आपका ए होना चाहिए था और यहाँ पर आर वैल्यू आपका टेन होना चाहिए, तो ये राइट होता, पर यहाँ पर लिखा हुआ L value ten, R value A है, तो ये गलत स्टेटमेंट है। सो ये जो स्टेटमेंट है वो आपकी गलत स्टेटमेंट है। तो आप यहाँ देखेंगे S T D R dot S, last question है हमारा ये आज का। इंट मेन मेथड, इसकी बॉडी ये रही, रिटर्न जीरो लिखा हुआ है क्योंकि इंटीजर टाइप का रिटर्न टाइप है मेन मेथड का। इसके बाद इंटीजर टाइप का ए नाम से वेरिएबल है जिसके अंदर इनिशियलाइज है हमारा टेन, यानी कि ए की जो वैल्यू है वो है हमारे पास ten. Then if ten L, अब ये कंफ्यूजन बन जाएगा भाई, इफ टेन एल लिखा हुआ, ये एल कहां से आ गया पता नहीं। इसके बाद लिखा हुआ इक्वल साइन ए, क्या जो हमारा टेन एल है वो बराबर है ए के और ए की वैल्यू है ten, then ten L is equal to A और नॉट. तो आप बोलेंगे एल लिखा हुआ, हो सकता है कि ये डबल टाइप हो, जैसे हम एल एफ लिखते थे या एफ लिख देते थे, तो एल का क्या मतलब होता है? हो सकता है आपको पता ही नहीं वो एल क्या है। भाई देखो यहाँ पर एल जो है ना वो लॉन्ग है। मैंने आपको बताया था जब आपको वेरिएबल्स वगैरह पढ़ाए थे कि इनमें दो टाइप्स होते हैं भाई डाटा टाइप्स के, एक होता है आपका साइन क्वालिफायर, एक होता है आपका साइज क्वालिफायर। तो यहाँ पर जो है ना ये है साइज क्वालिफायर, तो ये इंटीजर का साइज क्वालिफायर है, यानी कि ये लॉन्ग है, ये भी एक तरीके से इंटीजर है। तो टेन और टेन लिखा हुआ है ये एकदम ट्रू माना जाएगा, यानी कि यहाँ पर वन रिटर्न होगा, और यहाँ पर अगर वन रिटर्न होगा तो इसकी बॉडी प्रिंट होगी, यानी कि प्रिंट एफ टेन एल आपका प्रिंट होगा। एल्स में जाएगा नहीं, एल्स में जाएगा ना तो ये प्रिंट नहीं होगा, और ये प्रिंट नहीं होगा तो ये इसके एल्स ये भी प्रिंट नहीं होगा, यानी कि सिर्फ टेन एल इसका आंसर होगा। तो ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर, एक बार हम इसे चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे टेन एल आपके सामने लिखा हुआ आ गया। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई ना भाई, कृपया इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, लाइक कर दीजिए वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं समय समय पर आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहूंगा। आप मुझे टॉपिक दे दीजिए, अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है आप मुझे वो भी शेयर कर दीजिए। कोई प्रॉब्लम आ रही है आप मुझे Instagram आईडी पर जाके मुझे वहाँ फॉलो कर सकते हैं, साथ ही मुझसे कुछ डिस्कशन करना हो तो वो भी आप कर सकते हैं, बस मैं फ्री होना चाहिए। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो पसंद है कृपया इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। चैनल पर नए तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।